वापस लाठी को सावधान में लाना है। अब सैल्यूट कहूँगा मैं, लाठी को बराबर बगल में फंसाना है। सैल्यूट। एड़ी मिला छोटू, वेरी गुड। अभी वापस लाठी को ले, जब मैं कहूँगा डाउन तो आपने लाठी पकड़ के सावधान में लेना है, नीचे नहीं लेना है। परेड डाउन। वैसी रहे, वैसी रहे, छोड़ छोड़ दे लाठी। फालतू परेशान कर रहा है। अब लाठी को विश्राम में लेना है। ऐसे खड़े हो तो नीचे लेना है, बाया पैर खोलना है। परेड विश्राम। हाँ, वापस सावधान में लाठी लेना है। पहले वर्ड कमांड सुन लो पहले, उसके बाद जल्दी मत करना तिवारी, पहले सुन लो वर्ड कमांड। हाँ, परेड सावधान होना है, लाठी लाठी को ऊपर लेना है। परेड सावधान। वो हाथ को वैसी रख, वो हाथ को जरा भी नहीं हिलाने का आपने। हाँ, जरा भी नहीं हिलाने का, उसको ऐसे रख। वो हाथ तेरा कट गया समझ लो, उसका कुछ काम नहीं है, उसको वहां से जब हिला मत, यहां से परमानेंट रख। अभी सैल्यूट कहूंगा मैं आपको, बराबर तरीके से डालना है अंदर बगल में। सैल्यूट। पैर पैर खोलता है, हाथ मुंडी रखकर सीधी, अंगूठा चिपका बराबर, यहाँ लो आग के आगे चश्मे में ऊपर लो। हाँ, हाथ को डाउन कर, इतना टाइट मत कर, हाथ को डाउन करो, नीचे डाउन डाउन करो, हर डाउन, मुंडी यहाँ रख। अभी वापस मैं कहूंगा डाउन तो सैल्यूट को डाउन करना है, लाठी सावधान में लेना है। डाउन, अंदर से पकड़ना रे, छोड़ छोड़ हाथ को वैसे रख। ये पकड़, ये पकड़ जरा सा, कल भगवान से पहचान। हाँ, कलम बोला कलम। अभी मैं विश्राम कहूंगा, परेड विश्राम। थोड़ा पैर कम कर, अब पैर थोड़ा खोल। सिक्योरिटी गार्ड और सुपरवाइजर इस बात का ध्यान रखे, जब भी डायमंड दुम्बस फार्म हाउस पर ड्यूटी पर आते हो तो सबसे पहले अपना यूनिफॉर्म धुलाई किया हो, प्रेस किया हो और सेफ्टी शू के ऊपर कपड़ा या पॉलिश किया हो। कोई भी सिक्योरिटी गार्ड और सुपरवाइज़र गंदा यूनिफॉर्म पहनकर डायमंड फार्म हाउस दुबस में ड्यूटी पर नहीं चढ़ेगा। इस बात का ध्यान रखे, इस बात का ख्याल रखे।